नमस्कार, मैं रश्मि मिश्रा आप सभी का स्वागत करती हूँ Sahitya Jyoti में। आज हम लोग Harikrishna premi जी द्वारा रचित रक्षा बंधन कविता को पढ़ेंगे, की व्याख्या को समझने का प्रयास करेंगे। परंतु व्याख्या शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को इस कविता के केंद्रीय भाव से परिचित करवाना चाहती हूँ, ताकि हमें कविता को समझने में आसानी हो। वास्तव में केंद्रीय भाव किसी भी कविता के लिए एक ऐसे चाबी की तरह होती है जो उस ताले को पूर्ण रूप से खोल देती है, उस कविता को समझने में सहायता प्रदान करती है। तो यदि हम रक्षा बंधन कविता की बात करें तो यह कविता जो है वो मूल रूप से देश प्रेम की भावना से ओतप्रोत है और इसमें एक भाई है जो स्वाधीनता की लड़ाई के लिए युद्ध पर जा रहा है और अपनी बहन से कहता है कि मुझे कलाई में राखी बांध दो। वह दुश्मनों से संघर्ष करने का प्रण ले चुका है, क्योंकि देश के दुश्मनों के कारण जो है वो हमारे अनेकों भाई आदि मारे गए हैं और गुलामी में जकड़े हुए हैं। तो देश की आज़ादी के लिए वो जा रहा है और अपनी भाई बहन से इसी संदर्भ में वो बातचीत कर रहा है, इसी संदर्भ में अपनी भावना प्रकट कर रहा है। तो ये इसका मूल केंद्रीय भाव है। वास्तव में राष्ट्रीयता इसमें मुख्य रूप से दिखलाई गई है। तो चलिए कविता को शुरू करते हैं, उसकी व्याख्या को देखने का प्रयास करते हैं। आइए सर्वप्रथम आगे की चार पंक्तियां। बहन बांध दे रक्षा बंधन, मुझे समर में जाना है। तो समर शब्द का क्या अर्थ होता है? युद्ध। ठीक है, ध्यान रखिएगा, समर का अर्थ होता है युद्ध। अब के घन गर्जन, घन गर्जन का मतलब होता है बादलों का गर्जन। ठीक है, बादलों का गर्जन या गरजना। ठीक है, गरजना। अब के घन गर्जन में रण का भीषण कीड़ा तराना है। रण यानी युद्ध। ठीक है, समर मतलब भी युद्ध होता है और रण मतलब भी युद्ध ही होता है। ठीक है, भीषण यानी भयानक। ठीक है, भीषण शब्द का अर्थ क्या होता है मैं यहाँ लिख दे रही हूँ, भयानक। कीड़ा तराना है। दे आशीष, आशीष यानी आशीर्वाद। ठीक है, आशीष शब्द का क्या अर्थ होता है? आशीर्वाद। दे आशीष जननी, जननी यानी मातृभूमि। यहाँ पर जननी का अर्थ होता है मातृभूमि। दे आशीष जननी के चरणों में यह शीश चढ़ाना है। बहन पोछ ले, यहाँ पर अश्रु शब्द होगा। ठीक है, बहन पोछ ले अश्रु, गुलामी का यदि दुख मिटाना है। तो ये चार पंक्तियां हैं। आइए सबसे पहले इसके प्रसंगों को समझते हैं। तो देखिए प्रसंग यहाँ पर है।
एक सेकंड, ओके, हम्म, प्रसंग। तो इस अंश में कवि ने स्वाधीनता संग्राम में जाने के लिए प्रस्तुत नवयुवक के मन की आत्म बलिदान की जो भावना है उसका मार्मिक चित्रण किया है, आत्म बलिदान की भावना को प्रस्तुत किया है। ठीक है, व्याख्या देखते हैं। पहले चार लाइनें क्या है। बहन बांध दे रक्षा बंधन, मुझे समर में जाना है, अब के घन गर्जन में रण का भीषण छिड़ा तराना है। तो स्वतंत्रता संग्राम के दौरान लिखी गई इस कविता में एक नवयुवक भाई अपनी बहन से कह रहा है, ठीक है, बहन को संबोधित कर रहा है कि बहन बांध दे रक्षा बंधन, कि हे बहन मेरी कलाई पर तुम राखी बांध दो। वह कहता है कि इस बार युद्ध बहुत ही भयावह होगा, मुझे समर में जाना है, अब के घन गर्जन में रण का भीषण छिड़ा तराना है, कि इस बार जो तराना यानी कि जो युद्ध छिड़ा है रण में वह अत्यंत ही भीषण है, भयावह है। जिस प्रकार आकाश में बादलों की टकराहट से गर्जन होती है, उसी प्रकार हम भी शत्रु, उसी प्रकार हम भी शत्रु से टकराएंगे। वह अपनी बहन से आशीष मांगता है, दे आशीष जननी के चरणों में यह शीश चढ़ाना है, बहन पोछ ले अश्रु गुलामी का यदि दुख मिटाना है। क्या कह रहा है वो कि वह अपनी बहन से आशीर्वाद मांगता है, दे आशीष, वह बहन से आशीर्वाद मांगते हुए कहता है और कहता है कि रोती हुई बहन को चुप कराता है कि पोछ ले अश्रु, बहन पोछ ले अश्रु, यदि देश को जो है पराधीनता की बेड़ियों से, गुलामी से मुक्त करना है तो अपने अश्रु को पोछ लो। ठीक है, ये चीज। आइए आगे की पंक्ति को देखते हैं। अंतिम बार बांध ले राखी, कर ले आखिरी, कर ले प्यार आखिरी बार, मुझको जालिम ने फांसी की डोरी कर रखी तैयार। ठीक है, तो ये क्या कहा है इसमें भाई कहता है कि अंग्रेजों के खिलाफ अंतिम बार बांध ले बांधी राखी, ठीक है, अंतिम बार बांध ले बाकी राखी, कर ले प्यार आखिरी बार। भाई कह रहा है कि अंग्रेजों के खिलाफ क्रांति का मैं बिगुल बिगुल फूकने जा रहा हूँ, शंखनाद करने जा रहा हूँ, क्योंकि क्योंकि क्या है, जिसमें बहुत कुछ संभव है कि मुझे अपने प्राणों की बलिदान देनी पड़े, प्राणों को बलि, प्राणों की बलि देनी पड़े, क्योंकि इन अतिताइयों ने, इन अत्याचारियों ने, अत्याचारियों ने क्या किया है, अंग्रेजों ने हमारी क्रांतिकारियों के लिए मृत्यु का समान फांसी जो है वो तैयार कर रखा है, इसलिए अतः तुम क्या है आखिरी बार जो है वो राखी बांध लो, मुझे प्यार कर लो। ठीक है, फिर से एक बार समझाती हूँ। इसमें कह रहे हैं कि नवयुवक क्या कह रहा है? नवयुवक कह रहा है कि अंतिम बार तुम मुझे राखी बांध लो, प्यार कर लो, क्योंकि मैं इन अत्याचारियों जो है अंग्रेज जो है इनके विरुद्ध युद्ध का बुगल फूकने जा रहा हूँ और इन लोगों ने हम जैसे क्रांतिकारियों को मारने के लिए, मृत्यु के घाट उतारने के लिए फांसी आदि तैयार कर रखा है। हो सकता है इसमें मेरा बलिदान हो जाए, इसलिए इस बार तुम जो है वो आखिरी बार प्रेम कर लो, राखी बांध लो। आगे की पंक्ति देखते हैं। जिसमें लाखों ललनाओं के पोछ दिए सिर के सिंदूर, गड़ा रहा कितनी कुटियों के दीपों का आंखों, दीपों के दीपों पर आंखें क्रूर, वज्र गिराकर कितने कोमल हृदय कर दिए चकनाचूर, उस पापी की प्यास बुझाने बहन जा रहे लाखों शूर। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर क्या कहा गया है, कुटियाओं शब्द का अर्थ होता है झोपड़ी। ठीक है, क्रूर का अर्थ होता है कठोर और निर्दयी जिसे कहते हैं हम लोग। ठीक है, कठोर। वज्र शब्द का अर्थ होता है आघात। ठीक है, आघात। कितने कोमल हृदय कर दिए चकनाचूर, उस पापी की प्यास बुझाने बहन जा रहे लाखों शूर, यानी कि शूरवीर। क्या ये इसकी व्याख्या देखते हैं। तो प्रस्तुत अंश में प्रस्तुत अंश में कवि ने अंग्रेज शासकों के अत्याचार का वर्णन किया है। भाई अपनी बहन से कह रहा है कि अंग्रेज शासकों ने कई युवतियों के पतियों की हत्या कर दी है, उन्हें विधवा बना दिया है, जिसने लाखों ललनाओं के पोछ दिए सिर के सिंदूर। और क्या किया है, जिसने लाखों बेटों के ऊपर आंख गड़ाकर बैठा हुआ है, उनकी जान कबले। ठीक है, इस तरह वो नजर गड़ाकर बैठा हुआ है। उसके अत्याचार के द्वारा, यानी कि अंग्रेजों के अत्याचार के द्वारा ना जाने कितने ही जो मासूम है उनके सर से उनके पिता का साया उठ चुका है, उनकी मृत्यु हो चुकी है। उसी अत्याचारी को जो है मैं इस बार सबक सिखाने जा रहा हूँ और सिर्फ मैं अकेले नहीं जा रहा हूँ, बल्कि देश के जो लाखों शूरवीर हैं, देश के जो लाखों बेटे हैं, वे सब अपने सिर पर कफन बांध कर जा रहे हैं। ठीक है, मैं फिर से समझाती हूँ। इसमें कहा गया है कि जिसने लाखों ललनाओं के पोछ दिए सिर के सिंदूर, गड़ा रहा कितनी कुटियाओं के दीपों पर आंखें क्रूर, वज्र गिराकर कितने कोमल हृदय कर दिए चकनाचूर, उस पापी की प्यास बुझाने जा रहा हूँ, जा रहे हैं लाखों सूर। तो इसमें क्या बताया गया है, इसमें बताया गया है कि अंग्रेज जो है वो इतने अत्याचारी अत्याचारी हैं, इतने ज़्यादा क्रूर हैं कि कितने ही पत्नियों के पतियों को मार डाला, कितने ही माताओं की जो कूख है, कोख है उसे उन्होंने सुनी कर डाली है और अभी भी वह जो है वो आंखें गड़ा कर बैठा हुआ है। और उसी अत्याचारी से, उसी से देश को आज़ाद कराने के लिए जो है लाखों देश के बेटे, लाखों वीर जो है वो समर पर जा रहे हैं अपने सिर पर कफन बांध कर। ठीक है, आइए आगे देखते हैं। अपना शीश कटा जननी की जय का मार्ग बनाना है, बहन बांध दे रक्षा बंधन मुझे समर में जाना है। तो यहाँ शीश का अर्थ है सर भी आप कह सकते हो या किसी चीज का ऊपरी हिस्सा भी कह सकते हो, और समर का अर्थ तो आपको पता ही है युद्ध। तो इसमें भाई क्या कह रहे हैं, इसमें भाई कह रहा है कि अपने प्राणों का उत्सर्ग करके ही, अपने प्राणों का त्याग करके ही मातृभूमि को अत्याचारी अंग्रेज शासन व्यवस्था से आजाद किया जा सकता है। इसलिए हे बहन, तुम मुझे राखी बांध दो जिससे मैं युद्ध में जा सकूं। ठीक है, इन चार पंक्तियों में विशेष कुछ अर्थ नहीं है। यहाँ इस यही कहा गया है कि केवल अपने प्राणों का जो उत्सर्ग करके, अपने प्राणों का त्याग करके, अपने प्राणों की बलि देकर ही देश को अत्याचारी अंग्रेजों से मुक्त कराया जा सकता है। इसलिए हे बहन, तुम जो है वो मुझे राखी बांध दो, मुझे युद्ध पर जाना है, मैं युद्ध पे जा सकती हूँ। ये आगे की पंक्तियों को देखते हैं। बहन शीश पर रख दे स्नेह सहित अपना शुभ हाथ, कटने के पहले ना झुके यह ऊंचा रहे गर्व के साथ। उस हत्यारे ने कर डाला अपना सारा देश अनाथ, आश्रयहीन हुई यदि तो भी ऊंचा होगा तेरा माथा। ठीक है, तो इसमें स्नेह शब्द का अर्थ है प्यार, सहित यानी साथ में, अपना शुभ शुभ हाथ, शुभ यानी अच्छा या पवित्र। ठीक है, एक सेकेंड, शुभ शब्द का अर्थ होता है पवित्र। ठीक है, और क्या कह रहे हैं, कटने के पहले ना झुके यह ऊंचा रहे गर्व के साथ। गर्व यानी यहाँ पर अहंकार आप कह सकते हैं। गर्व शब्द का अर्थ अहंकार होता है, परंतु यहाँ पर गर्व का अर्थ क्या है, अभिमान के साथ। ठीक है, उस हत्यारे ने कर डाला अपना देश अनाथ। अनाथ शब्द का अर्थ होता है बेसहारा। ठीक है, आश्रयहीन हुई, आश्रयहीन शब्द का अर्थ भी होता है बेसहारा होना।
यदि हुई तो भी ऊंचा होगा तेरा माथा, माथा यानी मस्तक। ठीक है, आइए व्याख्या देखते हैं। तो भाई अपनी बहन से कह रहा है कि हे बहन, मेरे सिर पर तुम जो है अपने आशीर्वाद का हाथ रख दो, रखने के लिए कहता है। और इसके साथ ही वो क्या चाहता है, आशीर्वाद चाहता है। और कह रहा है कि यह मुझे आशीर्वाद देना कि ये सिर कटने से पहले कभी भी दुश्मनों के सामने झुके नहीं, बल्कि गर्व के साथ हमेशा ऊंचा बना रहे। जिन अत्याचारियों ने, जिन अंग्रेजों ने देश के अनेकों सपूतों के प्राण ले डाले, हमारे देश को अनाथ कर डाला, बेसहारा कर डाला, उनके विरुद्ध में, उनके विरुद्ध में अपने सिर को ऊपर रख सकूं, ऊंचा रख सकूं। वो बहन से कहता है कि अगर मेरी मृत्यु के बाद तुम्हारा कोई भी सहारा नहीं रह गया तो भी तुम्हारा सिर और जो है वो ऊंचा रहेगा। क्यों ऊंचा रहेगा? क्योंकि तुम्हारे भाई ने देश के सम्मान हेतु अपना प्राण निछावर किया है, त्याग किया है, इसलिए तुम चिंता मत करना। ठीक है, आखिरी में कह रहे हैं यदि मेरी मृत्यु के बाद, मेरे बलिदान के बाद तुम अगर बेसहारा हो जाओ, तुम्हारे पास कोई भी सहारा ना रहे, तो भी तुम लज्जित मत होना, अपना जो मस्तक है वो ऊंचा रहना, तुम्हारा मस्तक हमेशा ऊंचा रहेगा। क्यों? क्योंकि तुम्हारे भाई ने क्या किया है, देश के सम्मान हेतु अपना बलिदान किया है। आगे की पंक्तियां, दीन भिखारिन बनकर तू भी गली गली फेरी देना, उठो बंधुओं विजय वधु को वरो तभी निंद्रा लेना। ठीक है, दीन का अर्थ है दया का पात्र, दया का पात्र। भिखारिन यानी भिक्षु बनकर तू भी गली गली फेरी देना, ठीक है, फेरी देना यानी घूमना। उठो बंधुओं यानी मित्र, विजय वधु, विजय वधु यानी जीत रूपी दुल्हन, जीत रूपी दुल्हन को वरो, वरो यानी वरण करो, अपना लो, वरण करो, तभी निंद्रा लेना, तभी जो है वो चैन से सोना। आइए देखते हैं, भाई बहन से कहता है कि देश के लिए अगर मैं अपना प्राण न्यौछावर भी कर दूं, तुम तब भी तुम जो है वो किसी के सामने झुकना मत। अगर भिखारिन बनकर दर दर घूमना पड़े तो वह भी स्वीकारना, लेकिन इस दौरान देश के युवकों को देश को आजाद कराने के लिए प्रेरित करना। उनसे यह अवश्य कहना कि वे आराम से तभी सोए जब वे जीत रूपी दुल्हन को का वरण करे, अर्थात देश को आजाद करवा ले। ठीक है, ये बात तो अपनी बहन को कह रहे हैं कि दीन भिखारिन बनकर तू भी गली गली फेरी देना।
अगर मेरा बलिदान हो जाए, मेरी मृत्यु हो जाए, तो हे बहन तुम भिखारिन बनकर भी अगर तुम्हें दर दर घूमना पड़े तो घूमना तुम, उसे भी स्वीकार करना। और इसके बदले तुम क्या करना, इस दौरान तुम क्या करना, इस दौरान तुम अन्य जो युवक है उन्हें प्रोत्साहित करना, उन्हें प्रेरित करना, उन्हें देश की आज़ादी के लिए लड़ाई लड़ने के लिए प्रेरित करना और उनसे कहना कि वे तभी आराम ले, तभी निंद्रा ले जब वे जीत रूपी दुल्हन का वरण कर ले, यानी देश को आज़ाद करा ले। ठीक है, आगे की पंक्तियों को देखते हैं। आज सभी देते हैं अपनी बहु बहनों को अमूल्य उपहार, मेरे पास रखा ही क्या है आंखों के दो आंसू चार, आंखों के आंसू दो चार। लादो चार गिरा दूं आगे अपना आंचल बिमल पसार, तू कहती है ये मड़िया इन पर न्योछावर संसार। ठीक है, आज सभी देते हैं अपनी बहनों को अमूल्य उपहार, अमूल्य यानी अनमोल, मेरे पास रखा ही क्या है आंखों के आंसू दो। लादो चार गिरा दूं आगे अपना आंचल विमल, विमल यानी पवित्र, पवित्र, पसार, पसार यानी फैलाना। ठीक है, तू कहती है ये मड़िया है, मड़िया यानी अमूल्य, क्या अमूल्य पत्थर जिसको बोलते हैं वो मड़िया होती है, इन पर न्योछावर, न्योछावर कर देना यानी बलिदान कर देना, त्याग करना, बलिदान संसार। ठीक है, आगे देखिए अर्थ। तो रक्षा बंधन के अवसर पर, रक्षा बंधन जो त्योहार होता है उसमें क्या होता है, बहनें जो होती हैं वो अपने भाई को राखी बांधती हैं और उसके उपहार स्वरूप जो भाई होते हैं वो बहनों को कोई ना कोई कुछ ना कुछ उपहार, एक सेकंड रुकिए, उपहार देते हैं। तो यही बात जो है नवयुवक कह रहा है। अवसर पर जो भाई है वो बहन से कहता है कि इस पावन अवसर पर यानी रक्षा बंधन के अवसर पर सभी भाई अपनी बहन को कुछ ना कुछ अनमोल उपहार देते हैं, लेकिन मेरे पास देने के लिए कुछ भी नहीं है, केवल आंसू की चंद बूंदों के अलावा कुछ भी शेष नहीं बचा है। इसलिए हे बहन तुम जो है अपना आंचल पसार दो, जिसमें मैं अपने आंखों की जो ये बूंद है वही गिरा दूं, क्योंकि वही मेरे पास देने के लिए है। वैसे तो तुम कहती हो, वैसे तो तुम कहती हो कि ये आंसू मणियों से भी कुछ कम नहीं है, इसके ऊपर जो है वो सारा संसार, सारी चीज़ें कुर्बान है यानी अनमोल है, और मेरे पास देने के लिए अभी आज इस अवसर पर यही चीज़ है, तो यही मैं तुम्हें उपहार स्वरूप देना चाहता हूँ। ठीक है, और आखिर की चार पंक्तियाँ।
बहन बढ़ा दे चरण कमल में, अंतिम बार उन्हें लूचूम, तेरी सुचि स्वर्गीय स्नेह के अमर नशे में लू अब झूम। ठीक है, तो सूची शब्द का अर्थ होता है पवित्र। ठीक है, तो स्नेह का अर्थ आपको पता ही है, प्रेम। चलिए, तो भाई जो है वो अपनी बहन से युद्ध में जाने के पूर्व जो है अनुमति अनुमति मांग रहा है और अपनी बहन के कमल रूपी चरणों को अंतिम बार चूमने की अभिलाषा रखता है, इच्छा रखता है, आशीर्वाद लेना चाहता है। वह यही आशा करता है कि बहन का वह स्वर्गीय व पावन स्नेह उसे मिल जाएगा, जिससे उसका सारा जीवन अमर हो जाएगा और वह खुशी खुशी युद्ध में जा सकेगा, खुशी खुशी युद्ध में लड़ाई कर सकेगा और अपने देश के लिए अपना सर्वस्व बलिदान कर सकेगा। तो ये जो है में बतलाया गया है, ठीक है। तो यदि हम इसके केंद्रीय भाव के साथ इसको समझने का प्रयास करें तो बहुत ही आसानी होगी, आपको बिल्कुल ही समझ में आसानी से आ जाएगा कि रक्षा बंधन की जो कविता है वह पूर्ण रूप से राष्ट्रीयता, राष्ट्र प्रेम, देश प्रेम की भावना से ओतप्रोत है, जिसमें एक नवयुवक भाई जो है वो अपनी बहन से कलाई पर रक्षा बंधन बांध देने के लिए कह रहा है, क्योंकि वह देश की आज़ादी के लिए, स्वाधीनता संग्राम के लिए युद्ध पर जा रहा है। वह अंग्रेजों अतिताइयों को खत्म कर देना चाहता है, क्योंकि उन्होंने हमारे देश को अनाथ और बेसहारा बना दिया है। और जाते जाते वह अपनी बहन से उस प्रेम को मांग रहा है और बदले में उपहार स्वरूप उसके पास कुछ है नहीं, तो वो केवल चंद बूंदे ही देना चाहता है। परंतु वह कहता है कि इन सब चीज़ों के होने के बाद भी यदि मेरा बलिदान हो जाए तो भी तुम्हारा मस्तक ऊंचा रहेगा और अपने मस्तक को गर्व के साथ ऊंचा रखते हुए अन्य युवकों को भी जागृत करना कि वे देश की आज़ादी के लिए युद्ध पर जा सके। आशा है कि आपको यह कविता समझ में आई होगी। केंद्रीय भाव के साथ व्याख्या को समझने का प्रयास करेंगे तो अवश्य ही आसानी से यह आपको समझ में आ जाएगी। तो यह यदि यह वीडियो आप लोगों के लिए उपयोगी हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी के साथ धन्यवाद।